परीलोक में रहती थी तीन सहेलियां, टिमटिम, चंचल और सोनाली। टिमटिम के पंख सुनहरे थे, चंचल के नीले और सोनाली के हरे। उन्हें अपना खुद का घर बनाने का मन हुआ। एक दिन जंगल में घूमते हुए उन्हें एक खूबसूरत समाना दिखाई दिया। वहां हर तरह के रंगीन मशरूम उगे हुए थे। टिमटिम ने कहा, देखो, ये मशरूम तो हमारे घर बनने के लिए एकदम सही हैं। चंचल और सोनाली भी सहमत हो गईं। उन्होंने मिलकर जादू की छड़ी से सबसे बड़े मशरूम को चुना। फिर उन्होंने ध्यान से उसका डंठल खोखला करके सीढ़ियां बनाईं। ऊपर के गोल हिस्से में उन्होंने जादू से खिड़कियां और दरवाज़ा बना दिया। मशरूम के नीचे की जमीन को उन्होंने रसोई और स्टोर बना लिया। अंत में उन्होंने मशरूम को फूलों की मालाओं और चमकते पत्तों से सजाया। उनका जादुई मशरूम का घर बनकर तैयार हो गया। घर के अंदर उन्होंने सूखे फूलों से गद्दे बनाए और जंगली फलों से सजावट की। अब टिमटिम, चंचल और सोनाली के पास उनका अपना खूबसूरत और मज़ेदार मशरूम का घर था।